हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel the knowledge race पर। आज हम लोग Physics के अंदर उसकी basic introduction और साथ ही जो आपके मेन सिलेबस का पार्ट है SI units, उसको पढ़ने वाले हैं। और साथ ही मैं आपको एक और बात बता दूं कि आप लोग सोच रहे होंगे कि सर जो है रेगुलर साइंस के वीडियोस अपलोड नहीं कर रहे हैं, तो यार उसके पीछे रीज़न ये है कि पिछले कुछ दिनों से मेरी सेहत जो है वो ठीक नहीं है, तो उस वजह से जो है मैं रेगुलर रेगुलर वीडियोस नहीं डाल पा रहा हूँ, तो उसके लिए मैं आपको सॉरी बोलना चाहूँगा। लेकिन जैसे ही मेरी हेल्थ बिल्कुल ठीक हो जाएगी तो मैं रेगुलर वीडियोस जैसे डालता रहा हूँ पहले वैसे ही डालना शुरू कर दूँगा। लेकिन अभी भी मैं बीच में आपके लिए एफर्ट लगा रहा हूँ ताकि आपका जो टाइम है वो वेस्ट ना हो। ठीक है गाइस, तो आप लोग जानते ही हो यार कितना मेहनत लगती है, और ऊपर से जब अब बंदे की सेहत ठीक ना हो तो बिल्कुल भी कुछ भी करने का मन नहीं करता है। लेकिन फिर भी मैं आपके लिए थोड़ा बहुत एफर्ट जो है वो कर रहा हूँ और करता रहूँगा जब तक मेरी सेहत ठीक नहीं होगी। ठीक है, सेहत ठीक हो जाएगी तो उसके बाद तो रेगुलर वीडियोस आते रहेंगे। तो एक और आपसे रिक्वेस्ट है यार, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबा दो ताकि आने वाली वीडियोस के भी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और jkssb के लिए जो हमने बायो का सिलेबस है वो कंप्लीट कर लिया हुआ है, तो आप उसको जो है अच्छे से तैयार कर लो। और उसके ऊपर मैंने काफ़ी सारे practice question, important MCQs वगैरह डाले हुए हैं, तो वो भी आप लोग आई बटन या फिर प्ले लिस्ट में जाके आप लोग उनको देख सकते हैं। ठीक है गाइस, तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। तो सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं basic introduction और फिर उसके बाद जंप करेंगे हम लोग SI units के ऊपर। तो basic introduction जो है वो Physics के बारे में ये है कि जो Physics वर्ड है हमारा वो ड्राइव किया गया है एक ग्रीक वर्ड से जिसका नाम है फ्यूजिस। ठीक है, और फ्यूजिस का मीनिंग जो होता है वो होता है नेचर। नेचर आप लोग सभी जानते हैं, प्रकृति को हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना। तो अब ये जो नेचर है इसी के जो वे आ, मतलब वेरियस लॉज हैं, जैसे आप लोगों ने सुना होगा law of gravitation, law of motion, तो बहुत सारे हमारे पास लॉज हैं जो हमारे नेचर के साथ डील करते हैं। यानी कि अगर हम लोगों को नेचर को अच्छे से समझना है कि नेचर क्या है, तो हमें इन सारे लॉज की ज़रूरत पड़ेगी और उनको हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि Physics जो है वो एक ऐसी स्टडी है जो बेसिक लॉज ऑफ नेचर जो है उसके बारे में हमें बताती है। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे मैंने लिखा है physics is the study of basic laws of nature. उसके साथ साथ जो अगर आप लोग देखेंगे कि नेचर जो है, प्रकृति जो है, वो बेसिकली बनी किस चीज़ से है, तो प्रकृति के अंदर हम लोग सिर्फ दो चीज़ें देखते हैं। पहला जो है हमारे पास होता है मैटर और दूसरी होती है एनर्जी। ठीक है ना, यानी कि नेचर जो है हमारी दो चीज़ों को मिला करके बना हुआ है, फर्स्ट है मैटर और दूसरा है एनर्जी। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम लोग Physics को बोल रहे हैं कि नेचर की स्टडी, तो हम ये भी कह सकते हैं कि जो रिलेशन है हमारा मैटर और एनर्जी का, उसको जो स्टडी करने वाली ब्रांच है साइंस की वो Physics होगी। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है physics is the study of relationship between matter and energy, यानी कि एनर्जी और मैटर के बीच में आपस में क्या रिलेशन है तो उसको भी हम लोग फिजिक्स बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल सिंपल है, ज़्यादा कोई मुश्किल बात नहीं है इसमें। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे मैटर क्या है, उसके बाद देखेंगे एनर्जी क्या है। तो मैटर आप सभी लोग जानते हैं और छोटी क्लासेस से आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, और ये मैंने अपनी वीडियोस में पीछे भी केमिस्ट्री की वीडियोस में मैंने बता रखा हुआ है। तो मैटर क्या है, कोई भी ऐसी चीज़ जो क्या करती है, स्पेस को ऑक्यूपाई करती है। यानी कि किसी भी चीज़ का जब वॉल्यूम होगा, है ना, स्पेस को ऑक्यूपाई करने का मतलब होगा कि उसका वॉल्यूम होगा कुछ ना कुछ। पहला नंबर क्या होगा उसका, आ, मतलब वॉल्यूम होगा, यानी कि वो स्पेस को ऑक्यूपाई करेगी, और साथ ही उसका क्या होगा, कुछ ना कुछ मास होगा, ठीक है। अब मास और वेट ये दो चीज़ें होती हैं, कंफ्यूजिंग होती हैं। जो साइंस के स्टूडेंट है वो अच्छे से इसको अंडरस्टैंड करते हैं कि मास क्या होता है और वेट क्या होता है, लेकिन यहाँ पे हम लोग वेट नहीं बोलेंगे, सिर्फ मास बोलेंगे, ठीक है। और मास होता है अमाउंट ऑफ the substance. अब कोई भी ऐसी चीज़ जिसका मास होगा और वो स्पेस को ऑक्यूपाई करेगी तो उसको हम लोग मैटर बोलेंगे। तो अपने चारों जितनी चीज़ें आप लोग देख पा रहे हैं, ठीक है, वो सारी की सारी मैटर हैं। आपकी बुक है, आपका फ़ोन है, आपका एयरफोन है, आपका टेबल है, चेयर है, कुछ भी है, जो सारी की सारी चीज़ें क्या हैं, ये मैटर हैं। और दूसरी बात, ये विजिबल कंपोनेंट होता है नेचर का, यानी कि नेचर के अंदर जितनी भी आप लोग चीज़ें देख पा रहे हैं वो सारी की सारी क्या हैं, मैटर हैं। और जितने भी प्रकार का जो मैटर है वो हमारा बहुत ही छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं जिनको हम लोग एटम्स कहते हैं, उनसे बना होता है, ठीक है। हर प्रकार का कोई भी जो मैटर है वो एक छोटे छोटे एटम से बना हुआ है, ठीक है, जिनको हम लोग आमतौर पे नहीं देख पाते हैं, ठीक। उसके बाद जो है हमारा जो मैटर है ये बेसिकली पांच फिजिकल स्टेट्स में एग्जिस्ट करता है, और ये भी मैंने अपनी पिछली वीडियो में बता रखा हुआ है, अगर आप लोगों ने देखा होगा तो आप लोगों को अच्छे से पता होगा। तो फर्स्ट जो है आप लोग, मतलब तीन तो आप लोग अच्छे से जानते ही हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस, ठीक है। उसके बाद हमारे पास चौथी स्टेट जो है वो प्लाज्मा की है, और जो फिफ्थ स्टेट है वो है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। और बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट जो है वो अभी अभी जो कुछ ही सालों पहले जो है डिस्कवर हुई है, और प्लाज्मा तो काफ़ी टाइम पहले से है, लेकिन हमारी जो तीन जो स्टेट्स हैं सॉलिड, लिक्विड, गैस, यही मेन इंपॉर्टेंट है और हमारे सिलेबस के अंदर यही जो है पढ़ाई जाती हैं। तो सबसे पहले हम लोग इनके अंदर जो है थोड़ा कंपैरिजन देख लेते हैं सॉलिड, लिक्विड और गैसेस के बारे में। आप लोग जानते भी होंगे, लेकिन जल्दी से हम लोग इसको देख लेते हैं। जितने भी सॉलिड्स होते हैं उनके अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं ना, यानी कि उनके एटम्स या फिर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो आपस में काफ़ी ज़्यादा टाइटली जो है हेल्ड होते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट जो है स्ट्रॉन्ग इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होती हैं, इसलिए वो आपस में टाइटली पैक्ड होंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, वेरी लेस इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस। तो यहाँ पे आप लोग ये देख रहे हैं जो सफेयर हैं, जहाँ पे छोटे छोटे जो सर्कल दिए हुए हैं, ये बेसिकली क्या है, आपके मॉलिक्यूल्स हैं या फिर एटम्स हैं। तो इनके अंदर जो स्पेस है वो बहुत ज़्यादा कम है। अब इनकी जो पैकिंग है वो बहुत ज़्यादा जो है वो क्या होती है, डेंस होती है। तो उस वजह से इनकी क्या होती है, एक प्रॉपर शेप, यानी कि एक डेफिनेट शेप होती है, और साथ ही क्या होता है, इनका वॉल्यूम रहता है एक पूरा डेफिनेट वॉल्यूम, ठीक। उसके साथ साथ इनकी डेंसिटी हाई होगी। जब पैकिंग किसी चीज़ की अच्छी खासी होगी तो उसकी ऑटोमेटिकली क्या होगी, डेंसिटी हाई होगी।
साथ में उनके जो मेल्टिंग पॉइंट होंगे, ठीक है ना, कि किस पॉइंट के ऊपर, किस टेम्परेचर के ऊपर हमारा जो सॉलिड है वो मेल्ट करेगा, वो भी एक हाई मेल्टिंग पॉइंट होगा, यानी कि एक हाई टेम्परेचर के ऊपर मेल्ट करेगा। साथ ही बॉइलिंग पॉइंट, अब मेल्टिंग पॉइंट हाई है तो ऑटोमेटिकली बॉइलिंग पॉइंट भी उसका हाई होगा। उसके साथ साथ सॉलिड्स को हम लोग कंप्रेस नहीं कर सकते हैं, ठीक है, या फिर हम लोग बोलें तो उनकी काफ़ी ज़्यादा लो कंप्रेसिबिलिटी होती है। और साथ ही हमारे जो सॉलिड्स हैं वो फ्लो नहीं कर पाते हैं, यानी कि उनकी फ्लो करने की टेंडेंसी बिल्कुल नेग्लेजिबल होती है। उसके बाद लिक्विड की बात करें तो लिक्विड के अंदर जो है आप लोग एटम्स या मॉलिक्यूल को देख पा रहे होंगे कि दूर दूर हैं ये, है ना, सॉलिड्स के कंपैरिजन। तो इनके अंदर जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होती हैं वो क्या होती हैं, थोड़ी वीक होती हैं, और जो इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस या इनके अंदर स्पेस जो होता है वो ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू सॉलिड्स। उसके बाद इनकी जो डेफिनेट शेप नहीं होती, लेकिन इनका वॉल्यूम डेफिनेट होता है। जैसे आपके पास पानी की एग्जांपल मैं बोलूँ तो पानी जो है उसकी शेप क्या डेफिनेट है? नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको पानी को जिस कंटेनर में डालोगे पानी उसी की शेप को ले लेगा, ठीक है ना, लेकिन उसका वॉल्यूम डेफिनेट रहता है। अगर आप लोग गिलास के अंदर पानी को डाल रहे हैं तो उसका वॉल्यूम है ना कुछ ना कुछ, बिल्कुल है, ठीक है। उसके बाद क्या है, इनकी जो डेंसिटी होती है वो लो होती है, मेल्टिंग पॉइंट भी लो होते हैं और बॉइलिंग पॉइंट भी इनके लो होते हैं। उसके बाद लिक्विड्स जो हैं उनको हम लोग कुछ हद तक कंप्रेस कर सकते हैं, ठीक। और साथ ही जो लिक्विड्स होते हैं सारे के सारे फ्लो करते हैं। आप लोग जितना भी ऑयल देख रहे हैं, मिल्क देख रहे हैं, जूस वगैरह है, पानी है, सारा का सारा फ्लो करता है। लास्ट में हमारे पास यहाँ पे आती है गैसेस। तो गैसेस के अंदर क्या होते हैं, एटम्स या मॉलिक्यूल एक दूसरे से बहुत ज़्यादा ज़्यादा दूर होते हैं, जिस वजह से बहुत मतलब वीक किस्म की उनके अंदर क्या होती है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होती हैं। और जो डिस्टेंस होता है यानी कि गैप होता है या स्पेस होता है उनके बीच में, वो वो भी बहुत ज़्यादा होता है। उस वजह से ना तो इनकी कोई डेफिनेट शेप होती है और ना इनका कोई डेफिनेट वॉल्यूम होता है, क्योंकि इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस ही इतना ज़्यादा है। उसके बाद हमारे पास डेंसिटी भी क्या होती है इनकी, लो होती है। उसके बाद साथ ही साथ हमारे पास जो है कंप्रेसिबिलिटी जो है गैसेस की वो बहुत ज़्यादा हाई होती है। सॉलिड्स की बिल्कुल नहीं होती, लिक्विड्स की कुछ हद तक होती है, लेकिन गैसेस की बहुत ज़्यादा होती है, ठीक। और उसके बाद जो गैसेस होती हैं वो फ्लो करती हैं, तो आप लोग जानते हैं जितनी भी हमारे पास हवा है वो फ्लो करती है, ठीक है ना। तो ये था हमारे पास सॉलिड्स, लिक्विड और गैसेस के बारे में। अब देखते हैं हम लोग प्लाज्मा क्या होता है। अब प्लाज्मा देखो क्या है, एक ऐसी स्टेट ऑफ मैटर है जो एक काफ़ी हाई टेम्परेचर के ऊपर बनती है। बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर जब हम लोग करेंगे तो हमारे पास एक स्टेट ऑफ मैटर बनेगी जिसमें क्या होंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स और आयंस होंगे। और ये स्टेट जो है आपकी कहाँ पाई जाती है, जितने भी आपके स्टार्स हैं या फिर सन है उसके अंदर ये प्लाज्मा स्टेट जो है पाई जाती है। नेक्स्ट हमारे पास बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, तो इसके बारे में मैंने आपको पहले भी पिछली वीडियोस में बताया हुआ है, तो यहाँ पे भी आप लोग सुन लो।
जब हम लोग क्या करते हैं, एक एक्सट्रीमली लो डेंसिटी की, मतलब ऐसी गैस जिसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा कम है, उसको हम लोग बहुत ज़्यादा कूल करेंगे, और कितने टेम्परेचर के ऊपर, सुपर लो टेम्परेचर, यानी कि बहुत बहुत कम टेम्परेचर होगा ये। तो उस टेम्परेचर के ऊपर, यानी कि बिल्कुल लो टेम्परेचर के ऊपर हमारे पास एक स्टेट ऑफ मैटर बनेगी जिसको हम लोग बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट कहेंगे। तो ये थे हमारे पास पांच स्टेट्स ऑफ मैटर, ठीक है। तो आप इनको एक बार अच्छे से देख लीजिएगा क्योंकि इनका बेसिक कॉन्सेप्ट होना ज़रूरी है। एग्जाम में तो हार्डली ही क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद बात करते हैं हम लोग एनर्जी। तो एनर्जी के बारे में भी आप लोग बेसिक जानते ही होंगे, लेकिन फिर भी हम लोग देख लेते हैं। पहला, एनर्जी क्या है, नॉन विजिबल कंपोनेंट है हमारा नेचर का, यानी कि हमें एनर्जी दिखती नहीं है, एनर्जी होती है लेकिन हमें दिखती बिल्कुल नहीं है। उसके बाद ना तो इसका कोई मास होता है और ना ही ये स्पेस को कवर करती है, ठीक है। उसके बाद जो एनर्जी है हमारी अलग अलग फॉर्म्स में ये एग्जिस्ट करती है और ये सारी की सारी फॉर्म्स आपस में इंटरकन्वर्टिबल होती हैं। और एग्जांपल के लिए अगर आपको मैं बोलूँ, जैसे आप लोगों ने फोटोसिंथेसिस पढ़ा होगा, ठीक है ना। फोटोसिंथेसिस में आप लोगों ने देखा था कि लाइट एनर्जी जो है वो कन्वर्ट होती है किसमें, केमिकल एनर्जी में, ठीक है ना। उसके बाद जैसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी है उसको हम लोग अपने सेल्स के अंदर स्टोर कर सकते हैं, जितने भी आपके वॉचेस के अंदर सेल डलते हैं, तो वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है वो बेसिकली कन्वर्ट की जाती है केमिकल एनर्जी में, ठीक है ना। तो वो स्टोर कर दी जाती है सेल में। फिर बाद में केमिकल एनर्जी से जो है वापस हमारी क्या निकलती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी निकलती है, ठीक है। इस प्रकार से हमारे पास नंबर ऑफ एनर्जीज होती हैं, जैसे यहाँ पे मैंने लिखी हुई हैं, हीट एनर्जी है, लाइट एनर्जी है, chemical energy, electrical energy, kinetic energy, nuclear energy, बहुत सारी हमारे पास एनर्जी की फॉर्म्स होती हैं और ये सारी की सारी आपस में इंटरकन्वर्टिबल होती हैं, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, हमारे पास जो Physics है उसको मेनली हम लोग टू मतलब डिवीजन्स में हम लोग उसको देखते हैं, टू इरास के अंदर बोल लो, या फिर पहली हमारी आती है एंशिएंट Physics, और एंशिएंट Physics जो है उसको हम लोग देखते हैं नाइनटीन हंड्रेड से पहले का जो टाइम था, ठीक है ना। उस टाइम पे हम लोग जो Physics स्टडी करते थे वो थी हमारी एंशिएंट Physics. उसके बाद नाइनटीन हंड्रेड के जो बाद Physics को स्टडी किया जाने लगा वो कहलाई हमारी मॉडर्न Physics. अब जो एंशिएंट Physics थी वो हमारी थी आ, ऐसी Physics जो मेनली हमारी डील करती थी मैकेनिक्स के साथ, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के साथ, थर्मोडायनेमिक्स या ऑप्टिक्स, ठीक है ना। इन सारी चीज़ों के ऊपर उस टाइम पे ध्यान दिया जाता था, ठीक है। और इसके जो फादर हैं उसको आ, क्या बोला जाता है, जो सर इसाक न्यूटन हैं, ठीक है ना, जिन्होंने न्यूटन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन वगैरह जो है हमारे दिए हुए हैं, तो उनको जो है एंशिएंट Physics का क्या बोला जाता है, फादर बोला जाता है। तो अब देखो यार, यहाँ पे मैंने बात की है मैकेनिक्स की, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की, थर्मोडायनेमिक्स की और ऑप्टिक्स की। तो ये टर्म में जो है वो क्या होती हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हमारे पास मैकेनिक्स।
तो मैकेनिक्स जो है मेनली हमारा डील करता है मोशन के साथ, यानी कि कोई भी जो एक बॉडी है वो कैसे मोशन कर रही है, उसका उसके अंदर जो मोशन है वो किस प्रकार का है, तो वो सारी की सारी चीज़ें जो हमारी डील करती है या ब्रांच ऑफ फिजिक्स जो हमारी डील करती है वो होती है मैकेनिक्स के अंदर, ठीक है। उसके बाद है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, तो ये भी आपको पता होना चाहिए जो हमारी इलेक्ट्रिक करंट है, यानी कि हमारे जो चार्जेस हैं वो कैसे जो है वो जनरेट होते हैं या फिर हमारी इलेक्ट्रिक करंट जो है वो कैसे फ्लो करती है, तो वो सारी चीज़ें जो हैं हमारी पढ़ी जाती हैं किसके अंदर, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर। फिर आता है थर्मोडाइनमिक्स, तो वो भी आप लोग जानते होंगे कि जो हमारी हीट है और जो अलग अलग फॉर्म्स हैं एनर्जी की, उनके बीच का जो रिलेशनशिप है, यानी कि वो आपस में कैसे ट्रांसफॉर्म होती हैं, ठीक है ना, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कैसे कन्वर्ट होंगी, तो वो भी सारी की सारी जो है किस में देखी जाती है, थर्मोडाइनमिक्स के अंदर। उसके बाद है ऑप्टिक्स, तो ये है जो हमारी डील करती है ऑप्टिक्स लाइट के साथ, यानी कि लाइट की स्टडी या फिर उसके द्वारा होने वाले जितने भी फेनोमिनाज हैं, यानी कि आपकी जो रिफ्लेक्शन है, रिफ्रैक्शन है, डिस्पर्शन है, ठीक है ना, जैसे रेनबो की फॉर्मेशन हो रही है, तो ये सारी की चीज़ें जो हैं किसके अंदर देखी जाती हैं, ऑप्टिक्स के अंदर। इवन की जो आपकी साइट है यानी कि विज़न जो आप लोग देख रहे हैं अलग अलग चीज़ों को, ये भी ऑप्टिक्स के अंदर ही स्टडी की जाती है। तो ये सारी की सारी जो ब्रांचेस थी मेनली हमारी स्टडी की जाती थी कब, एंशिएंट फिजिक्स के अंदर, यानी कि नाइनटीन हंड्रेड से पहले पहले। उसके बाद आया हमारा कौन सा, मॉडर्न फिजिक्स आया, और जिसके फादर हैं हमारे पास कौन, एल्बर्ट आइंस्टाइन, जिन्होंने थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी दी हुई है, और वो उसके अंदर जो है इन्होंने एक रिलेशन दिया हुआ है, यानी कि उस रिलेशन का आपको पता भी होगा E equal to M C square, ठीक है ना। तो वो जो हमारा E equal to M C square है, तो वो बेसिकली हमारा मैटर और एनर्जी के बीच का रिलेशन बताता है। एंशिएंट फिजिक्स में ये रिलेशन जो है बिल्कुल भी साइंटिस्ट को इसके ये आइडिया नहीं था और ना ही वो इस चीज़ को मानते थे कि मैटर और एनर्जी जो है वो आपस में इंटर कन्वर्टिबल हैं, ठीक है। लेकिन अल्बर्ट आइंस्टाइन ने जो है इस चीज़ को दिया, और जो एंशिएंट फिजिक्स के जो साइंटिस्ट थे जो इस चीज़ को नहीं मानते थे, तो उन्होंने भी इस चीज़ को फिर एग्री किया कि ऐसा पॉसिबल हो सकता है, क्योंकि उन्होंने जो है ये चीज़ जो है प्रैक्टिकली करके बताई थी, ठीक है। उसके बाद जो हमारी ये जो मॉडर्न फिजिक्स है ये मेनली डील करती है हमारे पास जो ब्रांचेस हैं फिजिक्स की कुछ, जैसे आप लोगों ने सुना होगा न्यूक्लियर फिजिक्स, जिसकी वजह से हमारे पास एटम या फिर हाइड्रोजन बॉम्ब की डिस्कवरी हुई है, और उसके साथ साथ जो है न्यूक्लियर फिजिक्स का यूज़ आजकल मेडिसिन के अंदर जो है बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। तो जैसे हमारे पास कुछ आइसोटोप्स हैं, जैसे आयोडीन का आइसोटोप होता है वन थर्टी वन, यानी कि इसको आयोडीन वन थर्टी वन कहते हैं हम लोग, तो इसको जो है गॉइटर के ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फिर है हमारे पास कोबाल्ट सिक्सटी, जिसको हम लोग कैंसर के लिए इस्तेमाल करते हैं। फिर है सोडियम ट्वेंटी फोर, तो ये ब्लड क्लॉट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ब्लड क्लॉट आप लोग जानते होंगे कि हमारी जो नसें होती हैं, है ना, ब्लड वेसल्स, उनके अंदर कभी कभी जो है कोलेस्ट्रॉल वगैरह का जो है वो बन जाता है, क्लॉट बन जाता है, जिससे हमारा ब्लड सप्लाई जो है वो इंटरप्ट हो जाती है, जिससे आपको आदमी को कोई भी हार्ट अटैक वगैरह या कुछ और दूसरी जो है उसकी हैमरेज वगैरह हो सकती है, तो उसको जो है क्लॉट को ख़त्म करने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, सोडियम ट्वेंटी फोर। तो बेसिकली ये जितने भी हमारे आयोडीन वन थर्टी वन या फिर कोबाल्ट सिक्सटी या फिर सोडियम ट्वेंटी फोर, तो ये हमारे क्या हैं, आइसोटोप्स हैं। ये अलग अलग एलिमेंट्स हैं और उनके आइसोटोप्स हैं, उनको इस्तेमाल किया जाता है मेडिसिन के अंदर। उसके बाद है हमारे पास मॉडर्न फिजिक्स के अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स। तो जितने भी टाइप के आप लोग आजकल वो देख रहे हैं, ठीक है ना, एप्लियंस, इलेक्ट्रिकल एप्लियंस आपके घर के अंदर होंगे, जैसे एल ई डी है, आपके स्मार्टफोन्स हैं, या फिर आपके और भी बहुत सारे हैं जिनको आप लोग घरों में यूज़ करते हैं। तो ये सारे के सारे जो हैं किसकी then है, बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक्स की, ठीक है। तो ये था हमारे पास एक ओवरव्यू एंशिएंट फिजिक्स और मॉडर्न फिजिक्स के बारे में कि कौन जो है किसके साथ डील करता है। नेक्स्ट चलते हैं हमारे पास जो मेन टॉपिक आता है हमारा SI units का, और उससे पहले हम लोग देखेंगे कि फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है, ठीक है। अब देखो फिजिकल क्वांटिटी क्या है। फिजिकल क्वांटिटी जो है एक बॉडी की ऐसी प्रॉपर्टी है जिसको हम लोग क्वांटिफाई करके मेज़र कर सकते हैं, ठीक है ना। तो क्या है, physical quantity is a physical property of a body और a substance that can be quantified by measurement. अब क्वांटिफाइड का मीनिंग हो गया कि एक्सप्रेस करना, ठीक है ना। जब भी हम किसी चीज़ को <coughs> आ, मतलब किसी चीज़ को अगर हमने एक्सप्रेस करना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसकी मेज़रमेंट, ठीक है ना। तो अब मेज़रमेंट के लिए हमें कोई ना कोई ज़रूरत पड़ेगी किसी ना किसी यूनिट की या फिर किसी ना किसी न्यूमेरिकल वैल्यू की। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक न्यूमेरिकल वैल्यू लेते हैं और एक लेते हैं यूनिट, जिसकी वजह से हम लोग उस फिजिकल क्वांटिटी को एक्सप्रेस कर पाएंगे, ठीक है ना। अदरवाइज़ कोई भी किसी भी चीज़ का मास है या किसी चीज़ की लेंथ है तो आप उसको कैसे बताओगे कि कितनी है, जब तक आपके पास क्या होगा उसके लिए कोई एक यूनिट नहीं होगा या फिर उसकी कोई एक न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं होगी। तो उसके लिए आप लोग क्या करते हैं, एक न्यूमेरिकल वैल्यू लेते हैं और उसका एक यूनिट लेते हैं, जिसकी वजह से आप लोग उसको एक्सप्रेस कर पाओगे या फिर आप उसको क्या कर पाओगे, मेज़र कर पाओगे। तो जैसे यहाँ पे एग्जांपल के लिए मैंने दिया हुआ है, हमारे पास एक फिजिकल क्वांटिटी है मास, ठीक है ना। जैसे मैंने मास के पीछे बात की, मैटर का मास होता है, तो मास को जो है आप लोगों ने क्या करना है, एक्सप्रेस करना है, उसको मेज़र करना है। तो कैसे कर पाओगे, तो उसके लिए आप लोगों को दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, एक तो न्यूमेरिकल वैल्यू और यूनिट। जैसे यहाँ पे मास के लिए हमने क्या ले लिया, एन के जी, ठीक है। अब इसमें जो एन है वो हमारा न्यूमेरिकल वैल्यू है, यानी कि मैग्नीट्यूड है, और उसके बाद जो केजी है वो है बेसिकली यूनिट, ठीक है ना। तो बिना यूनिट और बिना न्यूमेरिकल वैल्यू के आप किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मेज़र नहीं कर सकते, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, हमारे पास तीसरी एक और चीज़ होती है जिसको हम लोग डायरेक्शन बोलते हैं, और ये बेसिकली हमारे क्लास इलेवेंथ जो है फिजिक्स के अंदर ये चीज़ पढ़ाई जाती है कि आपने सुना होगा वेक्टर क्वांटिटीज़ और स्केलर क्वांटिटीज़। अब देखो ऐसी क्वांटिटीज़ जिनकी डायरेक्शन भी होती है, ठीक है। एक तो न्यूमेरिकल वैल्यू यानी कि मैग्नीट्यूड तो होगा ही होगा, उसके बाद साथ साथ यूनिट होगा, लेकिन तीसरी चीज़ अगर उसकी डायरेक्शन है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, कैसी फिजिकल क्वांटिटी बोलेंगे, वेक्टर क्वांटिटी। अगर उसका जो है डायरेक्शन नहीं है, यानी कि वो अगर डायरेक्शन लेस क्वांटिटी है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, स्केलर क्वांटिटी, ठीक है। स्केलर क्वांटिटी में क्या होगा, डायरेक्शन नहीं होगी, सिर्फ मैग्नीट्यूड और उसका यूनिट होगा। अब वेक्टर क्वांटिटी के अंदर क्या होंगी, तीनों चीज़ें, न्यूमेरिकल वैल्यू, यूनिट और उसकी डायरेक्शन। एग्जाम्पल के लिए जैसे मैं आपको बोलूँ, स्पीड है हमारे पास, स्पीड के लिए क्या होता है, उसके अंदर सिर्फ उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू होती है, यानी कि मैग्नीट्यूड और उसका यूनिट होता है, ठीक है, उसकी डायरेक्शन नहीं होती। स्पीड क्या होगी हमारी, एक कौन सी क्वांटिटी होगी, स्केलर क्वांटिटी। अब दूसरी होती है वेलोसिटी, तो वेलोसिटी के अंदर तीनों चीज़ें होती हैं, न्यूमेरिकल वैल्यू, यूनिट और उसकी डायरेक्शन भी होती है। तो इसका मतलब क्या होगा कि हमारी जो वेलोसिटी है वो कैसी क्वांटिटी है, एक कैसी क्वांटिटी है हो गई, वो हमारी वेक्टर क्वांटिटी हो गई। तो वेक्टर के अंदर डायरेक्शन भी होगी और उसके साथ साथ यूनिट भी होगा और न्यूमेरिकल वैल्यू भी होगी, ठीक है। अब आओ हम देखते हैं हमारे पास क्या आते हैं सिस्टम ऑफ यूनिट्स। तो जितनी भी हमारी physical quantities हैं उनको जो है चार सिस्टम्स के अंदर पढ़ा जाता है, यानी कि अलग अलग सिस्टम है ये। लेकिन जो सबसे वाइडली यूज्ड है, जिसको सारे साइंटिस्ट एक्सेप्ट करते हैं या फिर हमारे सिलेबस के अंदर भी जिसको इंक्लूड किया गया है, तो वो है हमारा एस आई सिस्टम। बाकी जो सिस्टम है ये सिर्फ आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए है, यहाँ पे मैंने लिखे हैं। सी जी एस सिस्टम है एक, एक है F P S system, M K S system और चौथा हमारा जो लास्ट इंपॉर्टेंट है वो है एस आई सिस्टम। और ये सी जी एस किसको रिप्रेजेंट करता है, तो ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे लिखी हुई हैं। एफ पी एस का मीनिंग क्या है, एम के एस का मीनिंग क्या है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं, आप देख लें इनको। तो नेक्स्ट हमारे पास एस I unit की बात करेंगे तो एस I unit के जो है हमारे अंदर तीन प्रकार की physical quantities आती हैं। कितने टाइप की? तीन टाइप की। पहली हमारे पास फंडामेंटल क्वांटिटीज़। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे फंडामेंटल क्वांटिटीज़ क्या होती हैं, और फंडामेंटल क्वांटिटीज़ को जो है हम लोग क्या बोलते हैं, बेस क्वांटिटीज़ भी बोलते हैं। तो देखो, ऐसी physical quantities जो आपस में क्या होती है, इंडिपेंडेंट होती हैं, यानी कि एक दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं करती, उनको बेस क्वांटिटीज़ या फिर फंडामेंटल क्वांटिटीज़ कहा जाता है। और ये कितनी है, सात हैं नंबर में, यानी कि ये टोटल कितनी होती हैं, सात होती हैं। तो सबसे पहले हमारे पास लेंथ, ठीक है ना, लेंथ आप लोग समझते ही हैं और आप लोग मेज़र भी करते हैं कि किसी चीज़ की कितनी लेंथ है। तो लेंथ के लिए जो यूनिट दिया गया है वो है मीटर, और इसको रिप्रेजेंट किया जाता है स्मॉल एम से। नेक्स्ट है हमारे पास मास। मास को आ, उसका यूनिट जो है वो है केजी, यानी कि किलोग्राम, और उसका जो सिंबल है वो सिंपल है केजी के साथ उसको रिप्रेजेंट किया जाता है। फिर हमारे पास टाइम, तो टाइम के लिए जो यूनिट है उसका सेकंड है और इसको स्मॉल एस से रिप्रेजेंट किया जाता है। फिर है हमारे पास इलेक्ट्रिक करंट, और इसको जो है यूनिट दिया गया है एम्पियर का, और इसके लिए सिंबल है ए। नेक्स्ट है हमारे पास टेम्परेचर, तो इसके लिए जो है हमारे पास देखो तीन स्केल होती हैं। अब आप लोगों को ये भी पता होना चाहिए, एक सेल्सियस होती है, एक केल्विन होती है और एक होती है फ़ारेनहाइट। लेकिन जो हमारी एस I unit के अंदर दी गई है वो कौन सी है, केल्विन है, वो सेल्सियस नहीं है। बहुत सारे बच्चे जो हैं यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं कि जो सेंटीग्रेड या जिसको आप लोग सेल्सियस भी बोलते हो, तो वो जो है क्या हो सकती है, एस I unit होगी हमारी टेम्परेचर की। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो हमारी जो है एस I unit कौन सी है टेम्परेचर के लिए, केल्विन है, और उसके लिए सिंबल है के।
नेक्स्ट हमारे पास ल्यूमिनस इंटेंसिटी या फिर लाइट इंटेंसिटी भी जिसको बोला जाता है, तो उसका यूनिट है हमारे पास कैंडेला और इसको सी डी से रिप्रेजेंट करते हैं। और लास्ट में हमारे पास अमाउंट ऑफ the substance, यानी कि कोई भी एक जो सबस्टांस है उसके अंदर कितना अमाउंट है, ठीक है ना, तो उसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं मोल के साथ, ठीक है। उसका यानी कि यूनिट है वो मोल है और सिंबल एम ओ एल से लिखा जाता है, ठीक। तो अब ये हमारे पास कितनी आ गई, सात क्वांटिटीज़ आ गई और इनके नाम है हमारे पास फंडामेंटल क्वांटिटीज़ या फिर इनको बेस क्वांटिटीज़ बोला जाता है। नेक्स्ट आती है हमारे पास ड्राइव्ड क्वांटिटीज़। अब देखो ये ड्राइव्ड क्वांटिटीज़ यानी कि नाम से ही बता रहा है कि ये कहीं और से ड्राइव होंगी विद the help of कोई दूसरी चीज़ के द्वारा, ठीक है ना। तो ऐसी physical quantities जिनको हम लोग ऑब्टेन करते हैं with the help of fundamental quantities. Fundamental quantities बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करती, लेकिन ड्राइव क्वांटिटीज़ जो हैं वो ड्राइव की जाएंगी किसके द्वारा, हमारी जो बेसिक जो क्वांटिटीज़ है ना, बेस क्वांटिटीज़ यानी कि फंडामेंटल क्वांटिटीज़, उसके द्वारा जो है ड्राइव की जाएंगी। तो अब जैसे हमारे पास देखो फोर्स है, स्पीड है, एरिया है, तो ये सारी की सारी क्या है हमारे पास, ड्राइव्ड क्वांटिटीज़ है। यानी कि जब तक हमारे पास फंडामेंटल क्वांटिटीज़ नहीं होंगी तो इनको हम लोग बिल्कुल भी नहीं मेज़र कर सकते। तो जहाँ पे जैसे मैंने एक एग्जांपल दे दी आपको स्पीड की, स्पीड का फॉर्मूला होता है हमारे पास डिस्टेंस बाय टाइम, यानी कि अगर किसी भी चीज़ की आपको स्पीड निकालनी है तो आपको उसका डिस्टेंस पता होना चाहिए और उसका टाइम पता होना चाहिए कि किसी भी चीज़ ने कितने समय में कितना डिस्टेंस कवर किया। अब देखो यहाँ पे ये कैसे हमारी ड्राइव क्वांटिटीज़ है वो मैं आपको बताऊंगा। तो देखो डिस्टेंस जो होता है वो उसके लिए यूनिट हमारे पास क्या होगा, लेंथ, है ना, क्योंकि हमारे पास देखो जब भी हम डिस्टेंस देखेंगे किसी भी चीज़ का तो उसके अंदर क्या निकालेंगे हम, उसकी लेंथ को निकालेंगे। तो लेंथ के लिए यूनिट क्या होता है, मीटर, ठीक है ना, पहली बात। दूसरा है हमारे पास टाइम, तो टाइम के लिए क्या होता है, सेकंड होता है। तो इसका मतलब क्या हो गया, स्पीड के जो यूनिट होंगे वो होंगे मीटर पर सेकंड, यानी कि कोई भी एक जो बॉडी है जिसकी हम लोग स्पीड निकाल रहे हैं तो उसको हम लोग देखेंगे कि वो कितने सेकंड में कितने मीटर चली है, ठीक है ना। तो जब हमारे पास मीटर में क्या आ जाएगा, डिस्टेंस आ जाएगा, और सेकंड्स में क्या आ जाएगा, टाइम आ जाएगा। तो इसका मतलब हमने किसका यूज़ किया, फंडामेंटल क्वांटिटी का यूज़ किया। यहाँ पे मीटर और सेकंड क्या है, बेसिकली फंडामेंटल क्वांटिटी है। तो इसका यूज़ करके हम लोग एक ड्राइव्ड क्वांटिटी बना रहे हैं जिसको स्पीड कहा हमने, ठीक है। उसके बाद आती है हमारे पास सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज़। तो ये होती हैं दो बेसिकली, ये बेसिकली होती हैं हमारे पास ज्योमेट्रिकल क्वांटिटीज़ जिसको हम लोग सर्कल या फिर स्फेयर के लिए इस्तेमाल में करते हैं। और ये दो कौन कौन सी हैं, पहली है रेडियन, उसके बाद है दूसरा स्टेरेडियन। अब जो रेडियन होती है इसको आर ए डी से रिप्रेजेंट किया जाता है और जो स्टेरेडियन है उसको एस आर से रिप्रेजेंट करते हैं। अब ये बेसिकली जो है हमारे पास दो टाइप के एंगल्स होते हैं, एक होता है प्लेन एंगल और एक होता है सॉलिड एंगल, ठीक है। अब जो प्लेन एंगल को मेज़र करती है वो होती है हमारी रेडियन, ठीक है, बेसिकली ये उसका यूनिट होता है। और जो स्टेरेडियन होती है वो होती है सॉलिड एंगल के लिए, ठीक है। तो ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे पास मेन जो है ड्राइव्ड और जो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ हैं वही होती हैं। तो गाइस यही था आज की इस वीडियो में। Thank you so much for watching this video. अगर आप लोग S I units के ऊपर अगर फर्दर डिटेल में चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर कोई वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, नहीं तो आपके एग्ज़ाम के लिए ये बहुत सफिशेंट है मुझे यहाँ तक लगता है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जो है आपको बेसिक सा पूछा जा सकता है। अदरवाइज़ आप लोग जानते ही हैं साइंस जो है टोटल दस नंबर की है, तो यहाँ से कम चांसेस हैं कि आपको क्वेश्चन आएगा। लेकिन आप फिर भी चाहते हैं कि इसके ऊपर मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी लर्निंग।